नमस्कार everyone, welcome back to OTA expert. Devbhoomi में आपका स्वागत है। मुझे पता है आप बहुत टाइम से हमारे इस वीडियो का वेट कर रहे हैं। हर साल जैसा कि हम आपको इन्फॉर्मेशन देते हैं, जब भी उत्तराखंड के चार धाम की यात्रा शुरू होने वाली होती है तो उससे पहले हम आपको सारी इन्फॉर्मेशन देते हैं। अभी क्योंकि बाय रोड वाला जो package है वो अभी हम कॉस्टिंग पे वर्क कर रहे हैं, इसीलिए अभी जो package रेडी हो गया है, जो Dehradun से Dehradun आपको चॉपर बुक किया जाता है, जिसमें आपको हम वो सारी फैसिलिटीज़, वो सारी जो आपकी चिंताएं हैं जहां पर आपको ट्रैक करके जाना पड़ता है, उसको हम इजी बना देते हैं। वहां पर जो भी सुविधाएं मिलती हैं पोनी पालकी की या अच्छे hotels, अच्छा फूड, वो सब हम आपको इसमें इंक्लूड करके देते हैं। थोड़ा सा डिटेल में बताएंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। हम पूरी आइटनरी डिस्कस करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कीजिए। हम इतनी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको देते हैं, लेकिन आप फिर भी चैनल सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। तो जो पहली बार देख रहे हैं जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, और जिन्होंने किया हुआ है वो कमेंट करके हमें बताएं कि हम इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बनाते हैं या नहीं। तो चलिए चारों धामों की यात्रा हम Dehradun से कैसे कराते हैं आपको बताते हैं। इसमें आपको प्राइवेट चॉपर बुक किया जाता है। वैसे तो ये चारों धामों की यात्रा के लिए package जो होता है 4 नाइट 5 डेज का होता है, लेकिन इसमें 1 नाइट आपको Complimentary दिया जाता है, जो स्टे आपका फर्स्ट नाइट Dehradun में होता है। अगर आप फ्लाइट से आते हैं Dehradun एयरपोर्ट पे, जॉली ग्रांट एयरपोर्ट, तो वहां से आपका पिकअप किया जाता है। आपको Dehradun में 1 नाइट स्टे दिया जाता है, फूड उसमें इंक्लूड होता है। और क्योंकि अर्ली मॉर्निंग आपको सुबह यहाँ से फ्लाई करा के Dehradun से खरसाली भेजा जाता है, जहां पर आपका पहला पड़ाव होता है yamunotri धाम का। yamunotri धाम के लिए क्योंकि देखिए ये फ्लाइट्स जो है ना वो बहुत ज़्यादा लंबी नहीं है, छोटी-छोटी होती हैं, तो जहां पर इसमें हर जगह पर जहां आप फूड का जो टाइमिंग्स होगा, ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर, तो वो आपको प्रॉपर्टी पर ही जो भी hotels आपके लिए बुक किए गए हैं वहां पर आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। जैसे कि खरसाली आप पहुंच जाएंगे, वहां से क्योंकि आपको ट्रैक करके ही जाना है, जो 5 किलोमीटर का ट्रैक है जानकी चट्टी से, वहां के लिए पोनी पालकीज आपको इसी package के अंडर अवेलेबल कराई जाती हैं। आप पोनी मिलेगी या पालकी, ये तो डिपेंड करता है अवेलेबिलिटी पर, लेकिन अगर आप ट्रैक करके जाना चाहते हैं तो आप ट्रैक करके भी जा सकते हैं और आप आफ्टरनून तक वापस आ सकते हैं। yamunotri धाम के दर्शन करने के बाद भी आपके पास आधा दिन बचा होता है, जिसमें आप वहाँ पर बहुत पुराना शनि मंदिर है वो भी आप दर्शन कर सकते हैं, शीतकालीन मंदिर है वहाँ पर। और नेक्स्ट डे क्योंकि आपको वहाँ से फ्लाई करना होता है हर्षिल के लिए, जब आप जाते हैं gangotri dham, हर्षिल में ये क्योंकि हेलीपैड है तो वहाँ पे आपको स्टे भी वहीं कराया जाता है। ब्रेकफास्ट के बाद वहाँ से आपको बाय रोड लेकर जाया जाता है, 20 किलोमीटर्स अप्रॉक्स वहाँ जो डिस्टेंस है gangotri धाम तक के लिए, वो आपको बाय रोड जाना पड़ता है। टैक्सीज पे इंक्लूड होती है। gangotri धाम से दर्शन करके आप आफ्टरनून तक वापस आ जाते हैं हर्षिल में। हर्षिल में एक तो देखिए बहुत ज़्यादा बड़ा एरिया नहीं है और hotels भी कम ही हैं वहाँ पर, और इस package में आपको हम प्रोवाइड कराते हैं प्रीमियम hotels. तो हम कोशिश करते हैं हर्षिल के आसपास, इवन सुखी टॉप तक भी अगर हम बात करें, अच्छे hotels अब काफ़ी खुल गए हैं, तो आपको अकोमोडेशन वहाँ भी मिल सकता है, लेकिन प्रीमियम लोकेशन पर प्रीमियम आपको hotels मिलते हैं जहाँ पर सर्विसेज के इश्यूज़ नहीं आते हैं। दूसरा, बस मैं ये कहना चाहूँगी कि Chardham Yatra करने आ रहे हैं तो ज़्यादा घूमने की इच्छा ना रखें, क्योंकि शेड्यूल इतना ज़्यादा हेक्टिक होता है और क्योंकि भीड़ भाड़ बहुत होती है रोड पर, तो घूमना कम ही पॉसिबल हो पाता है, लेकिन जितना आप टाइम निकाल सकते हैं उतना आप घूम सकते हैं। नेक्स्ट डे आप फ्लाई करते हैं हर्षिल से गुप्तकाशी के लिए, क्योंकि आपको नेक्स्ट पड़ाव होता है आपका केदारनाथ बाबा के दर्शन करने के लिए, Kedarnath ji. वहाँ पर क्योंकि तीन स्पॉट्स बनाए गए हैं, शटल सर्विसेज जहाँ से चलती हैं, हेलीकॉप्टर्स उड़ते हैं, जिसमें गुप्तकाशी, फाटा, सरसी, ये तीन स्पॉट्स हैं। जब आप चॉपर से जाते हैं तो इन्हीं स्पॉट में से कहीं पर जहां भी अवेलेबल होता है, अवेलेबिलिटी के हिसाब से आपका शटल सर्विस बुक की जाती है। वहां तक के लिए आपका ट्रांसपोर्टेशन और जैसा कि प्रीमियम hotels तो आपके लिए बुक किए ही जाएंगे, वो सब इसमें इंक्लूड होगा। बस आपको चॉपर से जाना है और दर्शन करके सेम डे वापस आना है गुप्तकाशी में। ये वाला थोड़ा सा और ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होता है क्योंकि थोड़ा सा वेटिंग पीरियड होता है इसमें शटल सर्विसेज में, जैसा कि टाइम लगता ही है। और इसमें क्योंकि आपको जहाँ पर हेलीपैड है वहाँ से आपको लगभग आधा किलोमीटर, एक किलोमीटर आपको पैदल जाना पड़ता है, लेकिन वहाँ पर भी आपको पोनी पालकी मिल जाती हैं केदारनाथ बाबा के दर्शन करने तक के लिए। साथ ही आपको इसमें जो भी पूजा सर्विस है, कहीं पर भी अगर आपको पहले से प्री बुक करना है पूजा, वो भी आपको इसमें इंक्लूड किया जाता है, बस आपको हमें बताना है। और उसके बाद जब आप नीचे वापस आ जाते हैं दर्शन करके केदारनाथ बाबा के, आपको गुप्तकाशी में जितना टाइम मिलता है, अगर टाइम मिलता है तो आप जाएं, क्योंकि कई बार ना लोग इसमें सपोज़ अगर आपको त्रियुगी नारायण घूमने जाना है, दर्शन करने जाना है, तो वहाँ का जो जो रोड है वो बहुत नैरो है, उसमें आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगता है जाने के लिए, तो वो थोड़ा सा सोच कर जाएं। अगर टाइम है तभी जाएं, अदरवाइज़ अवॉइड करें। नेक्स्ट टाइम अलग से प्लान करके आएँ। Chardham Yatra जब नहीं होती है, छः महीने आपके पास होते हैं। उत्तराखंड देवभूमि इतनी सुंदर है और मुझे लगता है कि उस टाइम पे यहाँ पर इन जगहों को एक्सप्लोर करना चाहिए। गुप्तकाशी से आप नेक्स्ट डे फ्लाई करते हैं Badrinath धाम के लिए। Badrinath धाम का भी जो हेलीपैड है वो मंदिर से लगभग डेढ़ दो किलोमीटर की दूरी पर है। वहाँ से आपको बाय कार होटल तक लाया जाता है। अच्छे hotels वहाँ भी आपको प्रोवाइड किए जाते हैं, लेकिन क्योंकि इस टाइम पर बहुत भीड़ भाड़ होती है और मंदिर तक जाने के लिए लंबी लाइनें भी होती हैं और गाड़ियों को आ, बहुत आगे तक जाने नहीं दिया जाता है। तो लगभग आप माइंड में ये लेकर चलें, किसी भी धाम पर जाएं, आपको एक किलोमीटर तक पैदल चलना पड़ सकता है। तो मुझे लगता है देखिए, धाम जाने के लिए, भगवान के दर्शन करने के लिए इतनी मेहनत तो आपको भी करनी चाहिए। माइंड में बिल्कुल ये ना लेकर चलें कि हम चौपर से जा रहे हैं तो हमें कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। अपना जितना आप कूल रहेंगे आपकी यात्रा उतनी ही सफल रहेगी। यहाँ पर आपके दर्शन जब हो जाते हैं, जितना टाइम आपको मिलता है, Badrinath धाम घूमकर आप माना जा सकते हैं, वहाँ पर आप विजिट कर सकते हैं। और नेक्स्ट डे फिर आपको वहाँ से फ्लाई कराया जाता है वापस Dehradun हेलीपैड के लिए।
यहाँ पर क्योंकि आप अर्ली मॉर्निंग टाइमली पहुँच जाते हैं तो आपके पास टाइम होता है। अगर आप उसी दिन सेम सेम डे आप वापस घर जाना चाहें तो अपनी फ़्लाइट बुक कर सकते हैं या बाय रोड जाना चाहें तो जा सकते हैं। ये आपकी पूरी आइटनरी होती है जिसका जो कॉस्ट है वो वेरिएशन एक्चुअली होती है, क्योंकि आपको पता है क्या hotels आपको मिलने वाले हैं। हर होटल का बजट अलग होता है, हालांकि प्रीमियम hotels ही होते हैं सारे, लेकिन कहीं ना कहीं थोड़ा सा कम ज़्यादा होता है। किस चॉपर से आपको सर्विस दी जा रही है थोड़ा सा उसका भी फ़र्क पड़ता है। तो कहीं ना कहीं दस से पंद्रह हज़ार का इसमें वेरिएशन होता है। पर पर्सन जो कॉस्ट आती है इसमें लगभग आप कह सकते हैं वन लाख एटी थाउजेंड से लेकर दो लाख तक इसमें पर पर्सन कॉस्ट रहती है चारों धामों के लिए। लेकिन अगर आप दो धाम करना चाहते हैं उसमें आपको दो पैकेजेस मिलते हैं, या तो आप थ्री नाइट फोर डेज़ का पैकेज लें या फिर आप सेम डे में दो धाम कर सकते हैं, Kedarnath धाम और Badrinath धाम। उसका जो कॉस्ट है वो लगभग एक लाख से लेकर सवा लाख तक के बीच में कॉस्ट वेरिएशन करता है। लेकिन सारी जो फैसिलिटीज़ आपको मिलती हैं वो ए वन मिलती हैं और आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि सब कुछ हम आपको बुक करके देते हैं। तो चलिए, जिसका बजट है बाय चॉपर जाना चाहते हैं तो सारी टेंशन्स हमें दे दीजिए। हमें सिर्फ आपको हमारी वेबसाइट www.otexpert.in पर आप चेक कर सकते हैं, वहाँ पर एक फॉर्म है उसे भरिए और हमें सारी जो भी आपकी रिक्वायरमेंट्स हैं वो बताइए, उसके अकॉर्डिंग आपका पैकेज हम तैयार करके देंगे। बाय रोड जिनको जाना है थोड़ा सा वेट कीजिए, उसके लिए भी अलग से हम आपको वीडियो बनाकर देंगे, उसमें सारी डिटेल्स आपको देंगे। लेकिन जो Helicopter से जाना चाहते हैं, बाय चॉपर जाना चाहते हैं Dehradun से Dehradun, उसमें पूजा से लेकर शटल सर्विसेज, पोनी, पालकी, सब कुछ हम आपको अरेंज करके देंगे। वो हमें जल्दी से अभी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता ही है सीट्स तो लिमिटेड ही होती हैं। हम आपकी बुकिंग्स अभी से शुरू कर देंगे। और इसी तरह की जानकारियां लेने के लिए जिन्होंने अभी भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से कर लीजिए और ट्रैवल करते रहिए ota expert सपना के साथ। जय माँ गंगे, हर हर गंगे। जय माँ गंगे, हर हर गंगे। Hello everyone, welcome back to OT expert.